Hey everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? तो अ, हमें एक वीडियो भेजा गया है जिसमें एक अ, पाकिस्तानी है जो कि यूएस बेस्ड हैं और वो शायद इंटरव्यू दे रहे थे आरज़ू काज़मी को। तो उसमें एक लाइन लिखी गई है, इस वीडियो का टाइटल भी यही लिखा गया है कि अ, मेरे सारे हीरो हिंदू हैं, मुझे गर्व है कि हमारे पूर्वज एंसेस्टर्स हिंदू थे। तो हिंदुस्तान स्पेशल का वीडियो है, पहले देख लेते हैं, फैक्ट्स पे होगी तो हम एंडोर्स करेंगे और अगर जज्बातियत होगी तो फिर डिस्कशन करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Three two one and go.
जय हिंद दोस्तों, very warm welcome to Hindustan special channel. जैसा कि दोस्तों आपने क्लिप में देखा, पाकिस्तानी मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि हमारे पूर्वज तो हिंदू थे, हमें गर्व है कि हमारे पूर्वज हिंदू थे, क्योंकि जो काम हिंदू कर गए वो हम कभी नहीं कर सकते।
Hindustan special channel.
आज हम हिंदू को काफिर बताते हैं, हम कन्वर्टेड तो इसी धर्म से हुए हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान का हाल ये हो चुका है कि पाकिस्तान के पास इंपोर्ट करने के लिए पैसे नहीं बचे। दूसरी तरफ पाकिस्तान का हाल ये हो चुका है कि पाकिस्तान के पास मेडिसिन इंपोर्ट करने के लिए पैसे नहीं बचे।
हाँ, एलसीज बंद हैं।
पाकिस्तानी मीडिया ये बता रहा है कि मेडिसिन के लिए जो रॉ मटेरियल चाहिए उसके लिए हमारे पास रिजर्व्स नहीं बचे। अब पाकिस्तान में ये रॉ मटेरियल आना बंद हो चुका है, जिसकी वजह से दवाएं बहुत महंगी हो चुकी हैं।
हम्म। इंडियन कंपनीज ने तो कह दिया पाकिस्तान बैंकरप्ट है, हम नहीं देते।
दूसरी तरफ पाकिस्तानी मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि हिंदुओं ने हमारे यहाँ हॉस्पिटल्स बनाए जो आज तक कायम हैं। पाकिस्तान आज हमारी गलत पॉलिसीज की वजह से डूबता चला जा रहा है।
हाँ, लाहौर में एक है गंगाराम हॉस्पिटल।
और नहीं, आप भूल गए।
सर अब्दुल सत्तार ईधी हमारे हीरो हैं, सर डॉक्टर परवेज़ हूदभाई हीरो हैं।
नहीं, सत्तार ईदी साहब तो अभी कल आए हैं। Sir Gangaram is my hero.
बिल्कुल।
Sir Gangaram is my hero, जिसने, जिसने लाहौर के नक्शे बनाए, आज भी बिल्डिंगें खड़ी हैं वो, आज भी वो हॉस्पिटल खड़ा है जो वो बना कर गए।
हाँ, लाहौर का मैप बनाया था।
हाँ।
तो मैं, मेरे हीरो ये है, मैं समझता हूँ जिंदगी मजहब, मजहबी जो आप मजहब के नाम पे किसी की, अ, किसी को कॉर्नर करेंगे, I am not that kind of person. बल्कि मैं ये मेरी रिक्वेस्ट होगी कि पाकिस्तानी अगर कोई देख रहा है तो पाकिस्तान की हिस्ट्री पढ़े और लोकल हीरोज को रिकॉग्नाइज करें। मुझे इंतहाई खुशी हुई थी लाहौर के पास उन्होंने भगत सिंह चौक रखा था नाम उसका। He is a hero of, he was from Lyallpur. और मैं, मैं बिल्कुल, और मैं, मैंने बड़ी डिटेल के साथ महाराजा रंजीत सिंह की हिस्ट्री पढ़ी, what kind of brave person he was.
हाँ, ही is a hero भाई, हम उसका बड़ा रोल है ब्रिटिश राज के खिलाफ।
और दूसरा मैं आपको एक और बात आज बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले अफगा-, अ, इन, अ, पठानों के, अफगानियों के स-, सामने शेखूपुरे के जो जाट बरादरी थी, सिख जो वो खड़े हुए थे, बच्चियां अगवा करके लेके जाते थे जब दिल्ली को लूटने आते थे, सबसे पहले वो खड़े थे।
ओए ओए, रंजीत सिंह ने जो अफगानों की बजाई थी।
शबखून मारते थे, पहाड़ी, कश्मीर की पहाड़ियों पे चढ़ जाते थे, नीचे उतर के वो, अ, शबखून मारते थे लाहौर के ऊपर सिख जो थे। और, अ, पंजाब के अंदर हम जो ज्यादा ज्यादा क्या हंड्रेड परसेंट जो जाट हैं पंजाब में रहने वाले, we are converted from Sikhism to to Islam. और उसमें मुझे इस चीज पे फख्र है कि मेरे जो जो पुरखे थे, देवर देवर उन्होंने बड़े बहादुरी के साथ लड़ते थे, इसमें कोई शक नहीं।
हाँ ऐसे ही है। मेजोरिटी।
लेकिन ये फॉरेन इन्वेडर थे, यहाँ से मैं जुल्म करते थे, यहाँ से बच्चियां अगवा करके जाके काबुल में मंडियों में बेचते थे ये लोग।
हाँ बिल्कुल सही बात है, मतलब
ये इस्लाम आपको कह रहे हैं कि सोमनाथ के मंदिर को तोड़ने वाले ये इस्लाम की खिदमत कर रहे थे, और जुल्म करते रहे लोगों को, बाई फोर्स कन्वर्जन करते रहे। जिंदगी में मैं बता रहा था, पूरी दुनिया में कहीं भी बाई फोर्स कन्वर्जन नहीं होती।
बिल्कुल ठीक बात है।
तबलीग एक और चीज होती है, तबलीग करके किसी को कन्विंस करना, उसके दिल और दिमाग को चेंज करना एक अलग बात है। बाई फोर्स किसी लालच के जरिए जब कन्वर्ट किया जाता है वो कन्वर्जन नहीं।
गन पॉइंट पे, तलवार के जोर पे, वो अलग चीज़ है।
इस्लाम के अंदर इनकी चीजों की गुंजाइश मौजूद नहीं है। और तीसरी मैं ये बात बताना चाहूंगा कि जो लोग आके इस इंडिया को, भारत को तोड़ते रहे और लूट लूट के काबुल ले जाते रहे, वो सारे फॉरेन इन्वेडर थे, फॉरेन इन्वेडर, और सिर्फ और सिर्फ उनकी लूट, दे वर डैकवर्ड्स, लूटर्स, जिनको बाद में आपने अपनी हिस्ट्री की किताबों में अपना हीरो बना लिया।
बिल्कुल सही बात है। They were not our heroes.
मैंने, मुझे यहां आके हिस्ट्री दोबारा पढ़नी पड़ी।
हम्म।
बल्कि आपको अफगानिस्तान ने रिक्वेस्ट की थी कि हमारे लोगों के ऊपर अपने मिसाइल्स के नाम ना लिखो रखो। इन्होंने गौरी लिखा था, गौरी is not Pakistani.
हाँ, गौरी जो है, गौरी, गौरी का ताल्लुक ही नहीं है सब कॉन्टिनेंट से।
अपने हीरो ढूंढो, यहां अंदर से हीरो ढूंढो। मैं गुजरांवाला से खुद जट हूं, मेरा महाराजा रणजीत सिंह is my hero. मैं समझता हूं कि एक वाहिद था जो इस इस धरती का पैदा था हुआ और उसने बड़े बड़ी फोर्स के साथ एक बहादुर इंसान था जिसने काबुल तक जाके अपनी अपनी स्टेट को, Bhagat Singh is my hero.
यार गुजरांवाला में ही पैदा हुए थे ना हरी नालवा साहब, रणजीत सिंह के कमांडर थे।
ये बिल्कुल आप गलत तारीख पढ़ाते हैं लोगों को और ज्यादती है। किसी के मजहब को बुरा कहना, किसी की मजहबी इमारत को, उनकी किताबों को डिस्ट्रॉय करना, is against the basic fundamentals of every religion, not only Islam, every religion. मैं समझता हूं कि रिलीजन का काम तो एक दूसरे को मोहब्बत, प्यार और हार्मनी सिखाना है।
बिल्कुल सही बात है,
हम्म।
तो अगर देखा जाए तो जी ट्वेंटी मैं समझता हूं it's a big opportunity for the region. बल्कि मैं तो यहां तक कहता था कि पाकिस्तान को चाहिए कि भारत को मुबारकबाद पेश करे। और दूसरा मैं हमेशा ये कहता हूं आरजू कि अगर आप कुछ खुद करने की सलाहियत नहीं रखते, जो आपने खुद फरमाया, तो आप कोशिश करें कॉपी करने की, क्योंकि जेनेटिकली वी आर सेम, हम एक ही इस, इस, इस धरती के बच्चे थे, सदियों से इकट्ठे रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
हमारा कल्चर, हमारी जबान, हमारी सोच, हर चीज मिलती है। तो एक मिनट के लिए जरा देखें कि, कि अगर इसको हम एक एक बैक बर्नर पर रखें तो इसके कितने फवायद मौजूद हैं।
एक जैसी है।
हम्म।
बिल्कुल सर, सीखने की गुंजाइश रखनी चाहिए और इसमें कोई हरज।
जी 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 तो जनाब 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 सीखने की गुंजाइश रखनी चाहिए और इन्होंने बिल्कुल ठीक बात की। ये ज़्यादातर हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स इसको नहीं लेते क्योंकि आपने सुन लिए हैं इनके नज़रियात। ये एक बड़े ही ओपन माइंड इंसान हैं एंड मतलब हम अगर हम बात करते हैं ना पूरे एज सच पाकिस्तान की, यानी जिसमें पाकिस्तान की सारी इकाइयाँ प्रोविंसेस शामिल हैं, तो यहाँ पे लोकल लीडर्स जो थे वो मिक्स हैं, वो मुसलमान भी हैं, वो हिंदू भी हैं, वो सिख भी हैं, वो ईसाई भी हैं, मतलब मल्टीपल्स मल्टीपल रिलीजन्स के मल्टीपल पर्सनैलिटीज़ हैं जो कि इस पूरे इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के मुश्तरका हीरो हैं। अब हमने क्या किया हुआ है, फॉर एग्ज़ाम्पल हमने सिर्फ जो मुस्लिम वाले थे उनको रख लिए, या जो पाकिस्तान बनने से पहले फ़ौत हो गए थे उनको तो हम हीरो कहते हैं, लेकिन जो जिन्होंने इकट्ठे ब्रिटिश के ख़िलाफ़ जंग लड़ी और ब्रिटिश से पहले भी जो इन्वेडर्स थे, फॉर एग्ज़ाम्पल हिस्ट्री अपने हिसाब से ना यहाँ पढ़ाई जाती है कि रंजीत सिंह ने जनाब दाता दरबार में घोड़े बांधे, फ़लाना किया फ़लाना किया, अनइमेजिनेबल और मन गढ़त कहानियाँ सुनाई जाती हैं। मतलब आपको रंजीत सिंह का तो अमल नज़र आ जाता है, आपको ये नज़र नहीं आता कि जनाब वो भी तो मुसलमान ही थे ना जिन्होंने मस्जिद नबवी में घोड़े बांधे थे, तो आप उनको खुल के क्यों नहीं कहते कुछ? क्यों? क्योंकि वो उन्होंने कलमा पढ़ा हुआ था। तो बात तो फिर भाई चौदह सौ साल तक जाएगी जब हम बोलेंगे। तो हम अब मैं आपको कह रहा हूँ ना कि दे वर लूटर्स, अफ़गान हो गए, ठीक है, पर्टिकुलरली अफ़गान, पर्सियन जो था इतना उनका यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट नहीं थी, अग्रेसिव इन्वॉल्वमेंट की बात करूँ, बायलैटरल जिसे हम कहते हैं तिजारत, बिजनेस, ट्रेड, पर्सियंस का वो था हमारे साथ। लेकिन अफ़गान जो थे दे वर लूटर्स, वो कभी गजनवी आता था, कभी गौरी आता था, कभी कोई आ जाता था, and then they were just looting everything and then going back to their homeland. Mughal सिर्फ एक ऐसे थे जिन्होंने यहाँ स्टे किया, ठीक है, जिन्होंने यहाँ पे स्टे किया और इतनी सारी तबाही फैलाने के बाद, क्योंकि काम उन्होंने भी वही किया था इन्वेजन के दौरान जो बाकी लोग करते थे, लेकिन इतनी तबाही फैलाने के बाद then they created some monuments. लेकिन मुग़ल्स की भी मैं एक बात कहूँगा कि उन्होंने जो मोनूमेंट्स बनाए वो सिर्फ इस्लामिक टच वाले थे। मतलब आप आपकी जो रियाया है उसमें सब बराबर होते थे, तो आपने बाकी मज़ाहिब की भी तामीरात क्यों नहीं करवाई? This is the fundamental question, जो कि मेरा नहीं ख्याल <laughs> अगर कोई मुग़लों की आज नस्ल हो वो जवाब दे पाएगी इस चीज़ का। तो डेफिनेटली इन्होंने सही कहा है बिल्कुल कि हमारे हीरोज़ जो हैं वो सब हैं, उनमें बहुत सारे ऐसे हैं जो नॉन मुस्लिम्स भी हैं, लेकिन आ, कहा जाता है ना कि पढ़ाओ ही ऐसी हिस्ट्री कि हम तो इस्लाम के नाम पे बने हैं और पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, मतलब क्या है यार, सब कुछ घुसेड़ दिए इसमें। हर कोई सिर्फ चाहता था कि हमें ब्रिटिश से आज़ादी मिले, वो तो बाद में एक थॉट आ गई और इनको ये था मुस्लिम लीग को अपनी हुकूमत चाहिए थी। छत्तीस सैंतीस के जो इंतखाबात थे जिसमें हार हुई थी, तो इनको अपनी हुकूमत चाहिए थी एंड कांग्रेस को अपनी हुकूमत चाहिए थी। अगर टेबल पे बैठ जाते तो हो सकता है कभी ये बॉर्डर खिंचता ही ना, बहुत सारी चीज़ें होती ही ना, लेकिन रश के अंदर सब कुछ हो गया। But still I agree with him कि हमारे एंसेस्टर्स चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों, they were our heroes, they are part of our history और हमें उसको ज़रूर पढ़ना चाहिए। आप क्या कहते हैं, मेरी बात से एग्री करते हैं? क्योंकि मैंने कोई गलत बात नहीं की, ये मेरा मानना है। तो कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कंटेंट सजेस्ट कीजिएगा। सी यू गाइस।